Hey guys, welcome back to our channel Dk pharma tutorials. Guys तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं बी फार्मेसी थर्ड सेमेस्टर का Pharmaceutical microbiology का प्रीवियस question papers. तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो गाइस आइए स्टार्ट करते हैं हम। तो गाइस यहाँ पे जो microbiology का question papers है उसको तीन सेक्शन में डिवाइड किया गया है, section A, section B and section C. तो सेक्शन ए में ट्वेंटी एम सी क्यूज दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं एम सी क्यू वन। क्वेश्चन है गाइस ये micro organism which grow in absence of oxygen is called. तो ऑप्शन ए दिया गया है aerobic, B microscopic, C anaerobic and D none of the above. तो गाइस यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन, ऑप्शन रहेगा वो सी रहेगा, एनारोबिक। देन सेकंड क्वेश्चन है the anaerobic conversion of sugar into alcohol by micro organism is known as. First यहाँ पे sterilization, B pasteurization, C fermentation and D है सैनिटेशन, एस सैनिटाइजेशन। तो इस यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन सी रहेगा, फर्मेंटेशन। देन थर्ड क्वेश्चन है the process of intermittent boiling steaming eight hundred degree Celsius in their successive dry for thirty minutes is known as. तो यहाँ पे ऑप्शन ए दिया गया है स्टरलाइजेशन, बी है पॉस्चराइजेशन, सी है टिंडलाइजेशन एंड डी है, अ, डिसइंफेक्शन। तो गाइस यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा हमारा सी टिंडलाइजेशन। देन क्वेश्चन फोर देख लेते हैं। The microscopic focusing device was first time discovered by. तो ऑप्शन ए दिया गया है यहाँ पे रुस्का, बी दिया है बेकॉन एंड सी है कैबर एंड डी है गैलीलियो गैलीलिई। तो गाइस यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन ए रहेगा रुस्का। एंड फिफ्थ क्वेश्चन है the phase of maximum multiplication resulting in increase population of bacteria with reduce generation time is. तो ऑप्शन ए दिया गया है यहाँ पे लॉग फेज, ऑप्शन बी है डिक्लाइन फेज एंड सी है लॉग फेज एंड डी है स्टेशनरी फेज। तो गाइस हमारा यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो लैग फेज रहेगा। देन क्वेश्चन नंबर सिक्स है the extra chromosomal piece of DNA in bacteria is. तो ऑप्शन ए यहाँ पे दिया गया है मीजोसोम्स, बी है प्लाज्मिड, सी है प्लास्टिड एंड डी है न्यूक्लियो न्यूक्लियोइड्स। तो गाइस यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन रहेगा option B plasmid. The stain which differentiate two group of bacteria in a mixture are known as. तो ऑप्शन ए दिया गया यहाँ पे negative stain, B simple stain, C differential stain and D है इनडायरेक्ट स्टेन। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा करेक्ट रहेगा डिफरेंशियल स्टेन।
Then question number eight है acid fast staining is also known as. तो यहाँ पे ऑप्शन ए दिया गया है निगेटिव स्टेनिंग, बी है A F B staining and C है Ziehl Neelsen staining and D है बोथ बी एंड सी। तो ऑप्शन ए यहाँ सी जो है करेक्ट रहेगा यहाँ पे Ziehl Neelsen staining. Then question number nine है वायरस आर. तो ऑप्शन ए यहाँ पे दिया गया है smallest non infective agents, option B ultra microscopic and C obligate parasite and D all of the above. तो गाइस इसमें ये सारी प्रॉपर्टीज होती है, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट आएगा, all of the above. And question number ten है the chemical disinfectant used in drinking water is. तो ऑप्शन ए दिया गया यहाँ पे क्लोरीन, ऑप्शन बी है फिनॉल, ऑप्शन सी है एल्कोहल, ऑप्शन डी है आयोडीन। तो इस यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन था वो ऑप्शन ए सही था, क्लोरीन। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं अब हम। About eighty to ninety percent of the fungal cell was wall is made of. तो फंगल का जो सेल वॉल है वो किससे बना होता है? Option A cellulose, B chitin, C protein, D lipids. तो गाइस यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा B chitin. And question number twelve है test based on the rise of body temperature of rabbit is. Option A sterility test, B pyrogen test and C maximum inhibitory coefficient and D है नन ऑफ द एबो। तो गाइस यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन बी रहेगा pyrogen testing. Option number sorry question number thirteen है Staphylococcus aureus is used for I P S A of. तो ऑप्शन वन यहाँ पे दिया गया है ब्लियोमाइसिन, बी है कार्बे कार्बेनिसिलिन, सी है डॉक्स डॉक्सीसाइक्लिन एंड डी है कैनामाइसिन। तो गाइस यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी रहेगा डॉक्सीसाइक्लिन। अगला क्वेश्चन है the velocity of HEPA filter filtered air is measured by. तो ऑप्शन ए दिया गया है गैल्वेनोमीटर, बी है स्पीडोमीटर, सी है वेलोमीटर एंड डी है टर्बिडोमीटर। तो ऑप्शन सी गाइस यहाँ पे करेक्ट रहेगा velometer. And question number fifteen है limit for microbial contamination of an operating cleaning room angle C sorry grade C for visible micro organism per cubic of air is. तो ऑप्शन ए यहाँ पे दिया गया हंड्रेड, ऑप्शन बी है टू हंड्रेड, ऑप्शन सी है five hundred and option D है थाउजेंड। तो गाइस यहाँ पे हंड्रेड जो है वो करेक्ट ऑप्शन रहेगा option A. And question number sixteen है counter specially useful in determining the number of particles and microbes count per cube feet to classify the cleanliness of the particular room और एरिया are. तो ऑप्शन ए यहाँ पे दिया गया है electronic air particle counter and B है सेटल प्लेट प्लेट्स एंड सी है electrochemical counter and option D है यहाँ पे none of the above.
तो गाइस यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन ए रहेगा electronic air particle counters. Then question number seventeen है the fourth fourth postulate of Koch postulate was approach by option A E Jenner and B Ruska and C L Pasteur and D E F Smith. तो गाइस इसका करेक्ट ऑप्शन जो रहेगा ऑप्शन डी रहेगा E F Smith. Then question number eighteen है stab culture also known as. तो ऑप्शन ए दिया गया है stick culture, option B peak culture, option C slant culture and option D both B and C. तो गाइस यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट रहेगा peak culture. Then question number nineteen है the test design for estimation of number of viable micro organism present and for detecting the presence of species microbial species in the pharmaceutical substance. तो ऑप्शन ए दिया गया है microbial limit test and B limit test and C microbial load test and D none of the above. तो इस यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन रहेगा option A microbial limit test. Then हमारा लास्ट क्वेश्चन है question twenty, glycerine may be used as preservative up to a percent of. Option A दिया गया यहाँ पे fifty percent fifteen percent and option B है फिफ्टी परसेंट, ऑप्शन सी है टेन परसेंट और ऑप्शन डी है एक। तो ऑप्शन बी जो है करेक्ट रहेगा इस यहाँ पे फिफ्टी परसेंट। Then अगला देखते हैं हम सेक्शन बी। तो गाइस इसमें यहाँ पे आपको टेन क्वेश्चन टेन मार्क्स के क्वेश्चन दिए गए हैं। तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन देखेंगे हम टेन मार्क्स के, जो कि आपके सेमेस्टर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस। तो ऑप्शन सॉरी क्वेश्चन फर्स्ट है what is electronic electron microscope and discuss type and preparation of specimen for electron microscopy. And second question है write in detail about the construction and design of aseptic room. And question third है explain different source and type of microbial contamination of pharmaceutical products. Then section C देखते हैं हम। तो सेक्शन सी में गाइस फाइव मार्क्स के क्वेश्चन दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं question one, what do you means by lyophilization and explain in short. अगला क्वेश्चन है describe fluorescent microscope in short. And next है write a brief brief on gram staining in of bacteria. And next question है discuss characteristics of an ideal disinfectant and what do you understand by the Lal test and explain in short. अगला क्वेश्चन है write a note on assay of antibiotic by turbidimetric method. And next question है write a short note on laminar air flow. And next है describe chemical preservative in brief and write a note Microbial limit test. तो गाइस ये जो है फाइव मार्क्स के क्वेश्चन है गाइस। तो ये क्वेश्चन जो है आपके सेमेस्टर एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। तो आप इसको एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए सेमेस्टर एग्जाम देने से पहले गाइस। तो I hope so ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो प्लीज़ गाइस इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड लाइक कीजिए इस वीडियो को। एंड गाइस अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel Dk pharma tutorial से इसको वहाँ से डायरेक्टली आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.